नमस्कार दोस्तों, SARKARI MASTER YouTube channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। UPTET परीक्षा वैसे आप लोगों की तेईस तारीख को होनी है, आप सब लोगों को मालूम है। तो इस बात को लेकर के बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स पे और बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कुछ अफवाहें सामने निकल करके आ रही हैं कि क्या UPTET की परीक्षा जो तेईस तारीख को होने वाली थी वो रद्द हो सकती है या नहीं हो सकती है। तो आखिरकार क्या है सच्चाई? क्या UPTET की परीक्षा को कोरोना के बढ़ते केसेस के कारण रद्द कर दिया जाएगा या फिर ये परीक्षा अपने तय समय पर ही होगी? तो बहुत सारे सवाल छात्रों के मन में हैं और बहुत सारे लगातार फ़ोन कॉल्स और व्हाट्सएप मैसेज मिल रहे हैं कि आखिरकार क्या रियलिटी है, क्या इस बार भी परीक्षा जो वो टल जाएगी। देखिए, मैं आप लोगों को बता दूं कि कुछ मैसेज जो है वायरल हो रहे हैं। जैसे ये एक मैसेज है, ठीक है, इसमें बताया जा रहा है कि प्रेस नोट करके लिखा हुआ है, जो कि शिक्षक पात्रता परीक्षा 2022 का आयोजन दिनांक तेईस एक को होना था, निर्धारित था, बट इसको जो है वो अगली तिथि तक के लिए यथाशीघ्र जब स्थगित कर दिया गया और आगे वाली तारीखें जो है ना आप लोगों को बता दी जाएंगी। और यहाँ पे कुछ साइन वगैरह भी दिख रहे होंगे आप लोगों को सात एक दो हज़ार बाईस के। तो इस तरीके के जो मैसेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहे हैं। तो इसको लेकर के छात्र परेशान हैं कि आखिरकार क्या रियलिटी, क्या परीक्षा तय समय पर होगी या नहीं होगी। आप लोगों को मालूम है कि पिछले तीन सालों से UPTET की परीक्षा जो है वो नहीं कराई गई है और 28 नवंबर को जो परीक्षा होनी थी वो भी परीक्षा आप लोगों की जो है वो निरस्त कर दी गई। इसका कारण था कि बड़े पैमाने पर पेपर का लीक हो जाना, और जिसको देखते हुए ये परीक्षा जो है वैसे भी ऑलरेडी आप लोगों की दो महीने और डिले हो गई है। मतलब जो परीक्षा नवंबर 2021 में होनी थी वो परीक्षा आप लोगों की अब जो है ना वो आप लोगों की 23 जनवरी को होनी है। बट इसको लेकर के भी काफ़ी ज़्यादा र्यूमर्स फैलाए जा रहे हैं कि ये परीक्षा जो वो कोरोना के बढ़ते केसेस के कारण रोकनी पड़ रही है सरकार को, इस तरीके के। तो काफ़ी लोग जो है परेशान हैं। बट आप लोगों को बता दूं रियलिटी ये है कि इस तरीके कोई भी चीज़ सामने नहीं है। ये जो भी मैसेज वायरल हो रहा है, ठीक है, ये बिल्कुल ही बिल्कुल फेक है। क्योंकि आप लोगों को बता दें UPTET के जो admit card हैं वो 12 तारीख को आप लोगों के जारी हो जाएंगे। और अभी जो कोरोना को लेकर के बातें कही जा रही हैं, कोरोना को लेकर के इतनी ज़्यादा अभी समस्या है नहीं। आने वाले समय में ज़रूर कोरोना के केसेस बढ़ेंगे, बट उससे पहले UPTET की परीक्षा करा ली जाएगी, ठीक है। तो आप लोग निश्चिंत हो जाइएगा और आप लोग आराम से अपनी प्रिपरेशन करिएगा। वैसे भी ज़्यादा दिन बचे नहीं हैं, दस या पंद्रह दिन ही बाकी हैं। तो ऐसे में आपका फोकस अफवाहों पर ना जा करके अपनी प्रिपरेशन पर होना चाहिए, क्योंकि आप लोगों को तेईस तारीख को यूपीटीटी की परीक्षा देनी है। और सबसे बड़ी बात यह है, इस परीक्षा को तेईस तारीख को क्यों कराया जाएगा? आप लोगों को मालूम है पीएनपी ऑलरेडी अट्ठाईस नवंबर को जो परीक्षा कराई थी उसने वो ऑलरेडी निरस्त हो गई थी और पीएनसी पीएनपी जो है वैसे भी लेजी है। जब मुख्यमंत्री साहब ने कहा था कि एक महीने के अंदर अंदर परीक्षा करा लेंगे, तो पीएनपी ने दलील ये दी कि एक महीने के अंदर अंदर परीक्षा कराना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो इस वजह से इस परीक्षा को दो महीने वैसे भी हो चुका है, दो महीने डिले हो चुकी है, ठीक है। तो पीएनपी एक बार बड़ी मुश्किल में तैयारियां कर पाता है, तो ऐसे में एक बार अगर फिर से पीएनपी अगर परीक्षा को रद्द कर देगा तो फिर पता नहीं परीक्षा कब होगी। तो इसलिए मुझे नहीं लगता है कि इस तरीके की कोई भी चीज़ जो है वो होने वाली है। तो आप लोग भी कायदे से अपनी प्रिपरेशन करिएगा। एडमिट कार्ड आप लोगों के बारह तारीख को जारी हो जाएंगे, ठीक है। कुल मिलाकर के अगर हम बात करें, कुल मिलाकर के जो आपके सेंटर्स हैं, ठीक है, तो आप लोगों के चार हज़ार दो सौ पैंसठ केंद्रों पर परीक्षा कराई जाएगी। तो आप लोग निश्चिंत हो जाइएगा और प्रिपरेशन करिएगा। इसी के साथ साथ मैं बता दूं आप लोगों को कि पूरे उत्तर प्रदेश में, ठीक है, जगह जगह पर जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती है उसकी संख्या, पदों की संख्या को बढ़ाने को लेकर के धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। हर एक जिला मुख्यालय पर यह धरना प्रदर्शन किया जा रहा है ताकि सरकार जो नोटिफिकेशन निकालने की बात कर रही है सत्रह हज़ार पदों पर, तो सत्रह हज़ार पदों पर ना निकालते हुए सत्रह हज़ार प्लस इक्यावन हज़ार पदों को जोड़ने के बाद में ही कोई भी नोटिफिकेशन अगर सरकार निकाले तो उसे निकालना चाहिए। क्योंकि आप लोगों को मालूम होगा कि इक्कीस लाख जो है ना युवा हैं जो इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं। ऐसे में अगर केवल और केवल सत्रह हज़ार भर्ती आती है तो बहुत सारे लोग जो है ना रोज़गार से वंचित हो जाएंगे। तो इसलिए आप लोगों को भी और ज़्यादा इसमें सपोर्ट करना चाहिए। जो भी वीडियोस बनती हैं, चाहे मेरे चैनल पर हो चाहे किसी के भी चैनल पर, आप लोगों को इन वीडियोस को शेयर भी करना होता है ताकि बहुत सारे लोग क्या होते हैं इन चीज़ों को नहीं जुड़े होते, ठीक है, तो उन लोगों तक भी हमें अपनी पहुंच बनानी है और उनको भी जोड़ना है। तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन करते रहिएगा और उम्मीद करते हैं कि सरकार जो नोटिफिकेशन जारी करेगी, इतना दबाव पड़ने के बाद में सरकार जो है। वो।